कैसी चल रही है आपकी प्रिपरेशन? ज़रूरी अच्छी चल रही होगी। तो देखो, हम इस लेक्चर के अंदर काफ़ी सारे जो क्रॉप से रिलेटेड आर्टिकल्स हैं द हिंदू और बिजनेस लाइन के और इंडियन एक्सप्रेस के करीब ट्वेंटी आर्टिकल्स हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। ये देखिए आर्टिकल्स हैं। जो ये लेक्चर रहेगा ये हम क्रॉप्स के ऊपर फोकस करेंगे, क्रॉप्स के ऊपर। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा वो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के ऊपर होगा, जो सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस होती हैं। देन जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके बाद वो इनपुट्स टू दी एग्रीकल्चर होगा, यानी कि फर्टिलाइज़र वगैरह ये सब चीज़ें। उसके बाद जो लेक्चर होगा वो एग्रीकल्चर मार्केटिंग से रिलेटेड है। फिर उसके बाद जो जिसमें एमएसपी वगैरह डिस्कस किया जाएगा, एपीएमसी, ई वगैरह। देन उसके बाद जो लेक्चर होगा वो होगा आपका एग्रीकल्चर गवर्नेंस से रिलेटेड। देन लास्ट का जो लेक्चर होगा उसके अंदर हम दो जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से क्या है कि लेक्चर्स का सीक्वेंस चलेगा। इसमें हम स्टैटिक्स और करंट अफेयर दोनों चीज़ें पढ़ेंगे। एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है यूपीएससी के लिए। मिनिमम हर साल आपको ten questions sorry ten marks का पेपर मिलता है यहाँ से। और अगर किसी साल यूपीएससी का मूड बन गया तो ये एरिया twenty five to thirty marks तक खींच जाता है एग्रीकल्चर का एरिया। तो ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हम स्टैटिक्स प्लस करंट अफेयर दोनों चीज़ें कवर अप करेंगे। तो एग्रीकल्चर को स्टार्ट करने से पहले थोड़े से हम लोग क्या है कि उसके बारे में फैक्ट्स जान लेते हैं। तो पहली चीज़ तो यह है कि एग्रीकल्चर में हमारी जो पॉपुलेशन है ना, उसका करीब जो हमारी वर्क फोर्स है उसका करीब फिफ्टी परसेंट जो हमारी वर्क फोर्स है वो एग्रीकल्चर के अंदर एम्प्लॉयड है। और जो एग्रीकल्चर है उसका हमारी जीडीपी में कंट्रीब्यूशन करीब करीब पंद्रह परसेंट है। आपको एग्जैक्ट फिगर याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यूपीएससी इस तरीके से नहीं पूछता है क्वेश्चंस, वो या तो लेस देन बोलता है या फिर मोर देन बोलता है। ओके, अप्रॉक्सीमेट वगैरह वैल्यूज़ वो नहीं यूज़ करता है। नेक्स्ट जो चीज़ है, एग्रीकल्चर का जो एवरेज ग्रोथ रेट है वो करीब तीन परसेंट है हमारी कंट्री के अंदर। और देखो, कोविड के बाद ना कोई भी सेक्टर ऐसा नहीं रहा है जिसके अंदर ग्रोथ रेट कांस्टेंट हो, लेकिन एग्रीकल्चर में more more than two point five percent Covid के बाद भी रहा है। ओके, तो ये थोड़ा यूनिक सा फैक्टर जो ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनका जो एवरेज ग्रोथ रेट है वो करीब टेन परसेंट के अराउंड है। अगर हम एग्रीकल्चर को देखते हैं तो हमारी जो सबसे ज़्यादा जो हम एक्सपोर्ट करते हैं वो है हमारे मैराइन प्रोडक्ट्स। उसके बाद हम लोग पल्सेस वगैरह का एक्सपोर्ट करते हैं। अगर हम पर्टिकुलरली क्रॉप के बारे में बात करते हैं तो हमारा जो राइस है वो लार्जेस्ट एक्सपोर्टिंग आइटम है और we are number one in the world in terms of the rice export. इसलिए इकोनॉमिक सर्वे ने ये चेतावनी भी दी थी कि we are just exporting our water to other countries, क्योंकि राइस को ग्रो करने के लिए क्या है, काफ़ी ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट्स होती है और हम लोग क्या है कि इरिगेशन पे डिपेंडेंट होते हैं काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि we are having the number one irrigation area in the world. Okay, तो ये चीज़ें थोड़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो एग्रीकल्चर इंपोर्ट के बारे में है। तो एग्रीकल्चर इंपोर्ट करीब हमारा पाँच परसेंट ऑफ जीडीपी के अराउंड है। हम जो एडिबल ऑयल्स हैं और जो हमारी पल्सेस वगैरह हैं उनको इंपोर्ट करते हैं मेनली। तो दूसरी जो चीज़ है इंपॉर्टेंट कि एग्रीकल्चर किस टाइप का सेक्टर है, तो देखो यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा 2021 के अंदर कि एग्रीकल्चर कौन सा सेक्टर है। चार स्टेटमेंट दिए गए थे उस स्टेटमेंट के, उस क्वेश्चन के अंदर। तो देखो प्राइमरी सेक्टर जो होता है ना वो वो होता है जो लैंड से हम क्या है कि आउटपुट मिलता है हमको। तो जैसे कि माइनिंग एक्टिविटीज़ हो गई, <clears throat> माइनिंग एक्टिविटीज़ में आपको क्या है कि जो ज़मीन है वहाँ से आउटपुट मिलता है। उसके अलावा जो एग्रीकल्चर हो गया, तो आप कोई क्रॉप ग्रो कर रहे हैं, अगर आप कोई क्रॉप ग्रो कर रहे हैं तो वो ज़मीन से मिल रही है आपको, तो ये प्राइमरी सेक्टर हो गया। नेक्स्ट, अगर मैंने जैसे कोकोआ की कल्टीवेशन की, तो कोकोआ से हम लोग क्या है कि प्रोसेसिंग करके चॉकलेट बना लेते हैं। तो चॉकलेट बनाने के लिए हम क्या है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ का यूज़ कर रहे हैं। तो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ क्या है कि सेकेंडरी सेक्टर हो गई। इसके बाद क्या है कि हम ट्रांसपोर्टेशन वगैरह करते हैं क्रॉप्स वगैरह जो चॉकलेट वगैरह है, तो ट्रांसपोर्टेशन क्या हो गया मेरा टर्शरी सेक्टर हो गया। तो इस तरीके से आप ध्यान रखिए। और जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इंडिया के अंदर जो एग्रीकल्चर सेंसस होता है वो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर करता है एवरी फाइव ईयर। लेकिन जो लाइव स्टॉक सेंसस होता है ना, जो डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री करता है, दोनों के दोनों किसके अंदर हैं? ये मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर है। नहीं, देखो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर है, लेकिन जो डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज़ है और एनिमल हस्बेंड्री है वो मिनिस्ट्री ऑफ फिशिंग के अंडर आता है। ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। तो जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एनिमल हस्बेंड्री है, ओके, वो क्या है कि लाइव स्टॉक सेंसस कंडक्ट करता है, लाइव स्टॉक सेंसस। और इस लाइव स्टॉक सेंसस को एक पर्टिकुलर टाइम के बाद नहीं काउंट, मतलब हर रेगुलर इंटरवल पे नहीं किया जाता है कि like five year, every five year, every ten year, ये कभी भी किया जा सकता है। सिंपल सी बात यह है। इस लाइव स्टॉक सेंसस सेंसस के अंदर हम लोग क्या है कि इवन जो कैटल्स होते हैं, शीप्स हो गए, गॉट्स हो गई, even stray dogs, stray dogs तक हम काउंट करते हैं। ओके, तो अगर हम देखा जाए तो एग्रीकल्चर सेंसस के बारे में तो यूपी के अंदर सबसे ज़्यादा लाइव स्टॉक है, और अगर लाइव स्टॉक में भी देखा जाए तो कैटल्स हमारे पास सबसे ज़्यादा है पूरे वर्ल्ड के पूरे वर्ल्ड के अंदर। ओके, कैटल्स हमारी कंट्री के अंदर सबसे ज़्यादा है। जो एग्रीकल्चर है वो हमारी स्टेट लिस्ट के अंदर आती है। मतलब क्या हुआ कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो लॉस फॉर्म करती है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो मॉडल एक्ट्स देती है उनको कि इस तरीके का आप लॉ बना के यूज कर सकते हैं, जैसे कि मॉडल एपीएमसी एक्ट हो गया, ओके, इस तरीके के एक्ट। इसके अलावा जो हमारी कॉन्करेंट लिस्ट है उसके अंदर एंट्री नंबर थर्टी थ्री है, वो ये एम्पावर करती है पार्लियामेंट को कि वो ट्रेड बिटवीन दी स्टेट्स और अक्रॉस दी स्टेट्स वो फैसिलिटेट कर सके।
ओके, तो इससे क्या है कि जो एग्रीकल्चर मार्केटिंग है ना, उसको सेंट्रल गवर्नमेंट या पार्लियामेंट जो है हमारी, वो क्या काम करती है कि वहाँ पे लॉ बना देती है। जैसे कि फार्मर लॉज आए थे तीन, ओके, इस इस प्रोविज़न को यूज करके किया गया था। अच्छा, एक बात और आपको बता रहा हूँ मैं यहाँ पे कि जैसे कोई भी <clears throat> ऑर्डिनरी बिल आया, उसको सिंपल मेजोरिटी से दोनों हाउस ने पास कर दिया, प्रेसिडेंट की प्रेसिडेंट की क्या है कि असेंट मिल गई, तो वो एक्ट बन गया। अगर किसी एक्ट को रिपील करना है ना, तो उसके लिए भी सेम प्रोसीजर होता है, सेम प्रोसीजर होता है कि दोनों हाउसेज पहले उस रिपील बिल को पास करेंगे, फिर रिपील बिल को क्या है कि प्रेसिडेंट असेंट देंगे, फिर वो रिपील बिल क्या है कि एक्ट बनेगा कि अब ऐसा प्रोविज़न एग्जिस्ट नहीं करता है कंट्री के अंदर। ओके, तो ये चीज़ें थोड़ी इंपॉर्टेंट है जो ध्यान रखनी चाहिए। अब हम वापस आते हैं कि इंडिया के अंदर क्रॉपिंग सीजन्स क्या हैं। ओके, एक एक और फैक्ट मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अराउंड 42 टू 43% जो हमारा नेट एरिया है ना, वो क्या है कि हमारा नेट सोन एरिया है, नेट सोन एरिया है जहाँ पे एग्रीकल्चर की जाती है 43% एरिया के अंदर। और पूरे वर्ल्ड के अंदर अगर हम एग्रीकल्चर एरिया की बात करें ना कि जहाँ पे कल्टीवेशन की जाती है, तो उसमें भी इंडिया नंबर वन है। 2023 प्रीलिम का क्वेश्चन है ये। ओके, तो देखो यूपीएससी क्या है ना कि ये हमेशा एक स्टेटमेंट देता है हर साल कि कौन सी क्रॉप खरीफ है, कौन सी क्रॉप जायद है, ओ सॉरी राबी है। तो एक स्टेटमेंट मिलता ही है आपको, हर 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 साल मिलता है। ओके, तो थोड़ा आप इसको ध्यान रखना है। देखो खरीफ का हमारे यहाँ दो मेन क्रॉपिंग सीजन्स हैं, एक जायद भी होता है राबी और खरीफ के अलावा, लेकिन जो जायद है ना वो अराउंड अप्रैल मई के दौरान होता है, वो अप्रैल और मई के दौरान। जायद का मतलब ये है कि जो हो जाए वो ठीक है, नहीं हो तो ठीक है, जैसे कि वाटरमेलन वगैरह हो गया, वाटरमेलन वगैरह हो गया। ओके, तो देखो खरीफ का क्या मतलब होता है, खरीफ का मतलब होता है ऑटम। अरबिक में क्या मतलब होता है, ऑटम। ऑटम मतलब होता है कि, ऑटम का मतलब होता है शरद ऋतु। ओके, क्या होता है, शरद ऋतु। तो जो खरीफ की जो ग्रो की जाएंगी ना, सोइंग होगी खरीफ क्रॉप्स की, वो जब मानसून जस्ट स्टार्ट होने वाला होगा ना, तभी क्या है कि उन क्रॉप्स को सो किया जाएगा। जैसे कि एक जून को हमारे यहाँ पे मानसून आता है सपोज करिए, तो जो खरीफ क्रॉप्स हैं उनको जो सो किया जाएगा वो around mid of the May start कर दिया जाएगा। ओके, तो खरीफ क्रॉप जो है वो मानसून डिपेंडेंट है, इनके लिए पानी की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। ओके, तो इनके एग्जांपल्स जैसे हो गए खरीफ के, जैसे राइस हो गया, राइस चावल होता है जो धान होता है पैडी, उसको क्या है कि वाटर लॉट कंडीशन में ग्रो किया जाता है, तो वाटर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, तो इसलिए क्या है वो खरीफ क्रॉप है। उसके अलावा जो आपकी टी हो गई, टी चाय हो गई, रबर हो गई, कॉफ़ी हो गया, गुआवा हो गया, सॉर्गुम हो गया। कुछ सीरियल्स हैं जो कि एज ए खरीफ और राबी दोनों तरीके से ग्रो की जाती हैं, वो हम देखेंगे आगे। लेकिन खरीफ जो पल्सेज हैं, जैसे सीरियल्स हैं, जैसे कि अरहर की दाल हो गई जिसको हम पर्ल मिलेट बोलते हैं, उसके अलावा सोयाबीन हो गया, कोकोनट ऑयल सीड हो गया, ज्वार, बाजरा, रागी, ये सब किसके एग्जाम्पल्स हैं? ये हैं आपके खरीफ के एग्जाम्पल्स। देखो याद तो करना ही पड़ेगा ये आपको, हर साल एक स्टेटमेंट आता है, नहीं करोगे तो वो क्वेश्चन सॉल्व होगा नहीं उस साल। तो ये लास्ट मिनट रिवीजन के लिए रखिए इसको, कि पेपर से एक घंटे पहले मैं क्या है कि इसको एक बार देख के जाऊंगा। नेक्स्ट क्या है कि राबी सीजन। राबी सीजन का मतलब होता है इंग्लिश के अंदर होता है विंटर। तो ये क्रॉप जो है वो हमारी क्या है विंटर टाइम में ग्रो की जाती हैं, क्योंकि इनके लिए क्या है कि कोल्ड वेदर की रिक्वायरमेंट होती है काफ़ी ज़्यादा और पानी की काफ़ी कम रिक्वायरमेंट होती है। तो इनको क्या है कि विंटर सीजन के अंदर ग्रो किया जाता है। जैसे कि आपके एग्जांपल हो गए आपकी वीट हो गया, ओट हो गए, बार्ले हो गया, पल्सेज हो गई, ऑयल सीड्स हो गया, लिनसीड हो गया, अखार और आपका मूंग दाल हो गई और सोयाबीन हो गया। ओके, तो <clears throat> यहाँ पे देख सकते हैं आप सोयाबीन, क्योंकि कुछ क्रॉप्स ऐसी हैं जो कि क्या है कि नॉर्थ इंडिया में किसी टाइम ग्रो की जाती हैं रबी राबी के टाइम में, साउथ इंडिया में वो क्या है कि खरीफ टाइम में ग्रो की जा रही हैं, या फिर उल्टा है। तो ऐसी कुछ क्रॉप्स हैं जो कि क्या है कि both rabi as well as kharif हैं। ओके, तो अगर हम पूरा प्रोडक्शन देखा पूरा प्रोडक्शन देखते हैं तो करीब हमारा जो खरीफ क्रॉप है उनका जो प्रोडक्शन है वो करीब 49% है, जबकि जो राबी क्रॉप्स है उनका जो टोटल प्रोडक्शन है वो करीब 51-52% के अराउंड है। और जो खरीफ क्रॉप हैं वो लार्ज लार्जेस्ट एरिया ऑक्यूपाई करती हैं then comparison to rabi crops. तो ये फैक्ट था। इसके अलावा जो अगर हम number of farmer wise plus number of production, किस क्रॉप का ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, और एरिया वाइज देखा जाए, ओके, और एरिया अंडर एनी क्रॉप देखा जाए तो वो राइस है। ओके, और सेकंड जो क्रॉप है वो वीट है। मतलब क्या है कि राइस के नंबर वन फार्मर्स हैं इंडिया में, सबसे ज़्यादा फार्मर्स जो फार्मिंग करते हैं वो राइस की करते हैं। लार्जेस्ट एरिया जो कल्टीवेशन के अंदर यूज किया जाता है वो राइस के लिए क्यों यूज किया जाता है। प्रोडक्शन वाइज भी क्या है कि राइस सबसे ज़्यादा होता है इंडिया के अंदर। इंडिया का जो नेट एरिया है उसका करीब जैसे 328 मिलियन हेक्टेयर इंडिया का एरिया है, तो उसमें से क्या है कि करीब 42% जो एरिया है ना वो हमारा एग्रीकल्चर के लिए यूज़ किया जाता है, जिसको बोल, बोला जाता है नेट सोन एरिया। और करीब हमारा जैसे 328 मिलियन हेक्टेयर एरिया है, उसका करीब 20% जो एरिया है ना that is under the irrigation. और हम क्या है कि लार्जेस्ट इरिगेशन यूज़ करते हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर। नेक्स्ट क्या है कि हम जो ग्राउंड वाटर है उसको इरिगेशन के लिए यूज़ करते हैं और मोर देन 90% तक हम यूज़ करते हैं। ओके, जैसे इरिगेशन में 100 लीटर पानी का यूज किया गया तो 90 लीटर जो पानी है वो ग्राउंड वाटर से आता है हमारे यहाँ इरिगेशन के लिए। तो we are number one in all aspects. ये यूपीएससी के क्वेश्चंस हैं एक तरीके से। अगर हम <clears throat> प्रोडक्शन वाइज देखें तो देखो राइस सबसे ज़्यादा होता है, फिर वीट होता है, फिर कोर्स सीरियल्स होते हैं, फिर पल्सेस होती हैं। ओके, तो हम बात करते हैं सबसे पहले पल्सेस की। तो देखो पल्सेस जो होती हैं वो लेगुमिनस क्रॉप्स होती हैं जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती हैं। इनकी जो रूट्स होती है उन पे क्या है कि एक बैक्टीरिया थ्राइव करता है जिसका नाम होता है राइजोसोम, जो क्या है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। और जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है that is legume simply, and it is grow good for the crop because the nitrogen availability increases. क्योंकि फ्री फॉर्म में नाइट्रोजन नहीं ले सकते हैं जो हमारे प्लांट्स हैं ना, वो फ्री फॉर्म में नाइट्रोजन नहीं ले सकते हैं। अच्छा, पल्सेस के बारे में इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, कंज्यूमर है और इम्पोर्टर है। हम क्या है कि प्रोड्यूसर भी नंबर वन है, कंज्यूमर भी नंबर वन है और इम्पोर्टर भी नंबर वन है। आप ऑन द स्पॉट चीज़ों को याद करने का ट्राई करिए, अपने ब्रेन को ना थोड़ा प्रेशराइज करिए कि मैं इसी टाइम याद कर लूँ। ओके, जो 40% ऑफ द टोटल प्रोडक्शन है ना पल्सेस का, वो हम ग्राम को चना, चना जो होता है ना, ब्लैक चना, ब्लैक चना, काला चना, उसका प्रोडक्शन होता है पल्सेस में। करीब 40% जो पल्सेज हैं, जैसे 100 किलो पल्स हमने प्रोड्यूस की तो उसमें से 40 किलो जो पल्सेज होंगी ना वो हमारी ग्राम होंगी या ब्लैक ग्राम होंगी। ग्राम को ही ब्लैक ग्राम, ब्लैक ग्राम बोला जाता है। ओके, उसके बाद तूर होती है और अरहर होती है। तूर और अरहर, थोड़ा ये ध्यान रखना है आप लोगों को, तूर और अरहर। देन ग्रीन ग्राम होती है। अगर पल्सेस के प्रोडक्शन में बात की जाए तो वो वो एमपी जो है वो नंबर वन है, मध्य प्रदेश, क्योंकि वहाँ पे क्या है कि रेनफेड एग्रीकल्चर से ही पल्सेस को ग्रो किया जाता है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में। जो हमारी 60% ऑफ पल्स प्रोडक्शन है वो रबी सीजन के अंदर होता है। जो हमारे जैसे हम लोग एक साल के अंदर 200 किलो क्या है कि पल्सेस प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो करीब 120 किलो जो पल्सेस है ना वो हम लोग क्या है कि रबी सीजन में ग्रो करते हैं और 80 किलो जो पल्सेस हैं वो खरीफ सीजन में ग्रो करते हैं।
ये जो पल्सेस होती हैं उनको रेनफेड कंडीशन के अंदर ग्रो किया जाता है। ओके, तो इनके लिए क्या है कि लेस वाटर रिक्वायरमेंट होती है, इरिगेशन की बहुत ना के बराबर रिक्वायरमेंट होती है। ओके, नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, अगर टोटल फूड ग्रेन एरिया को देखा जाए ना तो उसमें से 20% जो फूड ग्रेन्स है वो हमारे पल्सेस होते हैं। और अगर पूरे सौ, जैसे हमने क्या है कि 100 मिलियन टन का क्या है कि हमने प्रोडक्शन किया फूड ग्रेन्स का, तो उसमें से क्या है कि जो 20 मिलियन टन होंगे वो हमारी पल्सेस होंगी, 30 मिलियन टन हमारी क्या है वीट होगा, और करीब 22 मिलियन टन हमारा क्या है कि राइस होगा। एरिया वाइज बात कर रहा हूँ मैं, area wise, okay, area under food grains. Next जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ये थोड़ा गलत लिख गया है, ये जो 30% होगा वो आपका राइस के अंदर होगा, 22% वीट के अंदर होगा। ओके, तो इसको थोड़ा करेक्ट कर लेना आप लोग, मैं इसको करेक्ट करके भेजूँगा आपको। अच्छा, अगर पल्सेस की बात की जाए तो जो पल्सेस हैं उसके अंदर क्या सारी पल्सेस आती हैं एमएसपी के अंदर कवर अप हैं क्या सारी पल्सेस? नहीं, जो आप डेली खाते हैं ना दाल, वो कवर अप है, जैसे कि ग्राम, तूर, मूंग, उड़द और लेंटिल, पांच जो हैं आपकी पांच कवर अप हैं। कौन कौन सी हैं? ग्राम, तूर, मूंग, उड़द और लेंटिल। ओके, अगर हम प्रोडक्शन की बात करें तो इनका जो प्रोडक्शन है वो नियरली कांस्टेंट है। हमारा जो प्रोडक्शन जो है वो नियरली कांस्टेंट प्रोडक्शन है हमारा। इसके अलावा क्या है कि इंडिया अभी रिसेंटली क्या है कि जो ग्लोबल मीट है ऑन पल्स उसको होस्ट करेगा, और जो ये ग्लोबल मीट है ऑन दी पल्स उसको कौन ऑर्गेनाइज करता है? That is conducted by the NAFED and the global pulse confederation. देखो, कॉन्फेडरेशन का मतलब समझते ही आपको आना चाहिए कि ये कोई गवर्नमेंट बॉडी नहीं हो सकती है, ये क्या है कि इंडिपेंडेंट बॉडी होगी कोई, जैसे कि फिक्की हो गया या फिर सी आई आई हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं मिलेट्स की। तो मिलेट जनरली खरीफ क्रॉप होती हैं, जनरली खरीफ क्रॉप होती है और ये रेनफेड कंडीशंस के अंदर you grow की जाती हैं, लेस वाटर का यूज़ किया जाता है और इनकी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है मिलेट्स की कि ये फोटो इनसेंसिटिव क्रॉप्स होती हैं। ओके, ये क्या है कि हाई टेम्परेचर को क्या है सस्टेन कर सकती हैं। जो मिलेट्स हैं वो हाई टेम्परेचर को क्या है सस्टेन कर सकती हैं। इंडिया नंबर वन है पूरे वर्ल्ड के अंदर in the production of the millets, और राजस्थान हमारी कंट्री के अंदर नंबर वन है। जो मिलेट्स होती हैं वो लेग्यूम नहीं होते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। मिलेट्स क्या है, लेग्यूम नहीं होते हैं। क्या इंडिया नंबर वन एक्सपोर्टर है मिलेट्स का? तो गलत है ये बात, ऐसा नहीं है। जो मिलेट्स होती हैं they are gluten free, They are gluten free, they have the fibres, okay, they have some nutrients like the copper, zinc, iron वगैरह। तो इसलिए इनको क्या है, न्यूट्री सीरियल बोला जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। इनकी जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होती है वो काफ़ी कम होती है, क्योंकि ग्लूटन वगैरह काफ़ी ज़्यादा कम होता है इनके अंदर, ग्लूटन होता ही नहीं है सॉरी। और ये जो मिलेट्स होती हैं वो ड्रॉट रेजिस्टेंस क्रॉप होती हैं। ये क्या होती हैं, ड्रॉट रेजिस्टेंस, ड्रॉट को ये रेजिस्टेंट कर सकती हैं। नेक्स्ट जो मिलेट्स हैं जो कि एमएसपी के अंदर कवर अप है, वो कौन-कौन सी मिलेट्स हैं? वो है आपकी बाजरा, बार्ले, रागी, ज्वार। ओके, ये चार मिलेट्स हैं जो कि एमएसपी के अंदर कवर अप है। कौन-कौन सी हैं? बाजरा, रागी, ज्वार और बार्ले। ओके, सारी मिलेट्स क्या है कि उसके अंदर कवर अप नहीं है एमएसपी के अंडर। और कौन-कौन सी मिलेट्स होती हैं, जैसे कि फॉक्सटेल मिलेट हो गई, कोडो हो गया, बेरियांड हो गया, प्रोजो हो गया, ये टाइप्स ऑफ मिलेट्स हैं। तो अगर प्रोडक्शन वाइज देखा जाए तो करीब 60% जो प्रोडक्शन है वो किसका होता है हमारे यहाँ पे, वो बाजरा का होता है। तो अगर <clears throat> इस टाइप का स्टेटमेंट आता है कि bajra constitutes more than fifty percent, more than half, more than half of the production of the millets, तो करेक्ट स्टेटमेंट होगा। उसके बाद होता है ज्वार फूड, इसके बाद कौन होगा, ज्वार। तो अब बात करते हैं हम राइस के बारे में। तो देखो राइस को किस तरीके से ग्रो किया जाता है। पहले नर्सरी के अंदर क्या है, प्रिपरेशन की जाती है। नर्सरी के अंदर क्या है कि सीड्स वगैरह डाले जाते हैं यहाँ पे और इनको नर्सरी में ग्रो किया जाता है राइस को। जब छोटे-छोटे पौधे हो जाते हैं ना, इन पौधों को उठा के हम लोग क्या है कि फील्ड के अंदर क्या है इनको लगा देते हैं फील्ड के अंदर, और पूरा का पूरा पानी भर देते हैं यहाँ पे पूरे फील्ड के अंदर। तो इसको बोलते हैं plantation method of agriculture, plantation method of rice cultivation. Okay, तो इस तरीके से हम लोग क्या है कि ये कन्वेंशनल मेथड है किसका, अपना राइस को ग्रो करने का। तो राइस के बारे में बात करते हैं। तो राइस क्या है कि खरीफ क्रॉप है और ये एमएसपी के अंडर ऑब्वियसली होगी, ये तो आपको क्लियर ही होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है राइस के बारे में, वो ये है कि ये ट्रॉपिकल क्रॉप होती है। कौन सी क्रॉप होती है? ट्रॉपिकल क्रॉप होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये टेम्परेट एरिया में नहीं ग्रो की जा सकती है, ग्रो की जा सकती है, नो डाउट इन इट। इसके अलावा क्या है कि जो thirty percent of our net sown area है वो राइस के अंदर है, जो मैंने करेक्ट करवाया था ना अभी आपसे, तो वो यही है कि जो नट जो हमारा नेट सोन एरिया है उसमें करीब थर्टी परसेंट जो राइस होता है। और इवन वेस्ट बंगाल में तो क्या है कि पूरे साल राइस ही राइस होता रहता है। ओके, तो अब लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो राइस है वो रबी क्रॉप हो गई, नहीं। ओके, वहाँ वेस्ट बंगाल में क्या है कि जो कंडीशंस हैं वो काफ़ी कंड्यूसिव्स हैं because of the deltas. Okay, तो इसलिए क्या है कि आ, वेस्ट बंगाल में क्या है कि तीनों सीजन क्या है राइस ग्रो किया जाता है। तो नेक्स्ट की चीज़ क्या है कि एरिया वाइज नंबर वन क्रॉप है ये राइस, प्रोडक्शन वाइज भी नंबर वन है और नंबर ऑफ फार्मर वाइज भी ये नंबर वन क्रॉप है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है राइस के बारे में, ये हाईली वाटर इंटेंसिव क्रॉप है और जब ये वाटर लॉट कंडीशंस होती है ना, काफ़ी ज़्यादा पानी जमा हो जाता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि एनारोबिक कंडीशंस डेवलप हो जाती हैं और इसमें क्या है कि मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड का क्या है कि एमिशन वगैरह होने लगता है। UPSC 2022 क्वेश्चन। ओके, तो मीथेन एमिशन काफ़ी ज़्यादा होता है बाय दी प्लांटेशन मेथड। लेकिन जो system of right rice intensification है, जो कि क्या है अपग्रेडेशन है, जिसके अंदर क्या है कि वाटर लॉट कंडीशन डेवलप नहीं की की जाती है, तो वहाँ पे जो मीथेन एमिशन है वो थोड़ा कम हो जाता है। ओके, वेस्ट बंगाल जो है राइस प्रोडक्शन में वो नंबर वन है और <clears throat> प्रोडक्शन वाइज देखा जाए तो चाइना नंबर वन है, हम एक्सपोर्टर नंबर वन है, लेकिन प्रोडक्शन में चाइना नंबर वन है। ओके, ये थोड़ा ध्यान रखना है। जो बासमती राइस है वो जीआई टैग मिला हुआ है इंडिया और पाकिस्तान दोनों को। बासमती राइस की एक स्पेशलिटी होती है, उसके अंदर इस फ्रेगनेंस आती है और जो बासमती राइस है उसको पंजाब वाले रीजन में क्या है ग्रो किया जाता है, पंजाब और वेस्टर्न यूपी वाले रीजन के अंदर ग्रो किया जाता है। जीआई टैग मिला हुआ है इसको। कुछ वेराइटीज़ हैं राइस की, जैसे कि पूसा 1121 और 1509। तीन मेथड होते हैं राइस को ग्रो करने का। पहला होता है प्लांटेशन, जिसके अंदर मैंने बता दिया इस तरीके से होता है। <clears throat> नेक्स्ट जो मेथड होता है वो होता है direct seed drill. Direct seed drill में क्या किया जाता है कि जैसे ये ट्रैक्टर हो गया हमारा, तो इसके पीछे जो कल्टीवेटर लगा होता है ना, उसके अंदर क्या है कि हम <clears throat> यहाँ पे काफ़ी सारे मैंने क्या है कि राइस के जो सीड्स हैं वो डाल दिए, पैडी पैडी वगैरह डाल दी। तो ये क्या काम करता है कि ये पर्टिकुलर रोज़ है ना, रोज़ पर्टिकुलर रोज़ है, उनके अंदर क्या है कि ये डायरेक्ट डायरेक्ट सीड्स को डालता है। ओके, इसको बोलते हैं direct seed seed drill method. इसकी वीडियो मैं दिखा देता हूँ आपको।
लोग बात करने वाले हैं धान की सीधी बुआई के बारे में, यानी कि डीएसआर मेथड के बारे में, जिसको किसान लोग इंग्लिश में हम लोग डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस के नाम से जानते हैं। क्या इसका प्रोसेस कितनी हमारे किसान के खेत पे जाके कामयाब हुई है और क्या क्या इसकी किसान कमियां है। अगर जो किसान भाई हमारे पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हो, कृपया हमारे चैनल हमारा एकड़ में तो किसान आठ किलो बीज हमारा एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहता है। और जब आप किसान जो आप बीज आठ किलो ले रहे हैं उसको आप शाम को पानी में भिगो दीजिए और सुबह उसको वहाँ से निकाल लीजिए। उस बीज को निकालने के बाद में उसका जो शोधन है वो आप अवश्य करें। बीज शोधन के लिए किसान आप तीन ग्राम दवा कार्बेंडाजिम।
ये देखिए, ये थोड़ी अच्छी वीडियो है।
The biggest problem that paddy growers are facing these days is the acute shortage of labor for paddy transplantation. For paddy crop, timely transplantation is very important and even a little delay in transplantation can reduce the yield. Considering all these problems faced by paddy growers, National Agro Industries has developed National Multi-Crop Planter, a new seeder for direct seeded rice which requires no transplantation. With National Multi-Crop Planter, paddy growers don't need labor for transplantation. Sowing paddy with National Multi-Crop Planter has a lot of other benefits also. Because of its fast sowing speed, sowing completes timely and results in high yield. National Multi-Crop Planter keeps the seed depth uniform, which results in better growth of crop. National Multi-Crop Planter excludes the need for paddy transplantation and nursery preparation, which saves a lot of water, money and labor. When seedlings get transplanted from one place to another, their roots get damaged, which is called root shock. But in case of direct rice seeding, root shock is also avoided. Sowing with National Multi-Crop Planter doesn't even require puddling of soil with tractor before sowing. Due to this, soil quality remains intact. This is National Multi-Crop Planter, manufactured by National Agro Industries for direct sowing of paddy without transplantation. Before sowing with National Multi-Crop Planter, sowing distance can be set as per the requirement. Row-to-row distance of National Multi-Crop Planter is 8 inches wide, which can be changed with the help of U-clamp. Seed sowing depth can also be controlled in National Multi-Crop Planter. For this, depth control wheels situated on both sides of National Multi-Crop Planter can be set with the help of T-bolt. Sowing depth increases if the depth control wheel goes up, and if it goes down, sowing depth decreases. National Multi-Crop Planter's fertilizer hopper has a shaft with array of small agitators and worms. These worms ensure the proper movement of fertilizer in hopper, and agitators break the fertilizer clods, if any, to ensure the continuous supply of fertilizer. Fertilizer hopper should be filled with fertilizer. Care should be taken to avoid any foreign particles and clods of fertilizer which can obstruct the system. National Multi-Crop Planter's fertilizer dispensing rate is also adjustable. This can be done by loosening the wing nut on the fertilizer hopper and adjusting the fertilizer indicator whenever fertilizer supply sprockets are provided with National Multi-Crop Planter. These sprockets can be changed by opening side chain cover. To open the sprocket nut, a special spanner is needed, which is provided in the toolbox. Seed rate can be further calibrated by changing the inclination of the seed hopper. National Multi-Crop Planter can be easily attached to a tractor with the help of three-point linkage. During sowing, can also be used for sowing other crops like maize, pulses and cotton, etc.
तो अभी आपने देखा कि किस तरीके से क्या है कि डायरेक्ट सीड ड्रिलिंग के मेथड को यूज किया जाता है।
तो जो नेक्स्ट मेथड होता है वो होता है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन। इसके अंदर क्या है कि क्या किया जाता है कि <clears throat> जैसे नर्सरी के अंदर हमने क्या है कि जो सैपलिंग्स हैं उनको ग्रो किया, उसके बाद क्या है कि जो जब वो थोड़ा सा ही बड़ा होती है ना, like in the early stage, much younger stage, उसको क्या है कि हम फील्ड के अंदर क्या है कि पर्टिकुलर ऐसे स्पेसिंग बना के <clears throat> वहाँ पे क्या है कि इनको लगा देते हैं, इनको ये लगा दिया जाता है। इसके बाद क्या है कि जो रूट्स हैं उनको क्या है इंटरमिनेंट क्या है पानी की सप्लाई की जाती है, इंटरमिनेंट वाटर सप्लाई की जाती है एसआरआई के अंदर। ओके, और फिर फर्टिलाइज़र वगैरह का यूज किया जाता है और वीड कंट्रोल पेस्टिसाइड वगैरह का यूज किया जाता है और कुछ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स वगैरह की हम यूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केमिकल फर्टिलाइज़र्स का यूज नहीं कर सकते हैं, एसआरआई के अंदर कर सकते हैं, नो डाउट। तो इसमें जो मेन फंड है ना एसआरआई, एसआरआई के अंदर क्या है कि हम प्रॉपर स्पेसिंग रखते हैं। प्रॉपर स्पेसिंग रखने से क्या होता है कि जो जो रूट्स है ना उनको स्पेस ज़्यादा मिल जाए, जिससे क्या है कि वो ग्रो हो सकें, ज़्यादा स्पेस मिल जाएगी जब प्रॉपर स्पेसिंग रखेंगे, तो ये मेन रीज़न होता है। और दूसरी चीज़ क्या है कि फ्लडिंग कंडीशंस क्रिएट नहीं की जाती हैं एसआरआई के अंदर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। इंटरमिनेंट वाटर सप्लाई की जाती है, बस ये ध्यान रखना है। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन अगर हम करते हैं जिसके अंदर अल्टरनेट वेटिंग और अल्टरनेट ड्राइंग की जाती है राइस की, तो उससे क्या क्या होता है? तो देखो इससे क्या होता है कि जो सीड रिक्वायरमेंट्स है वो रिड्यूस हो जाती हैं, और जब वाटर लॉगिंग कंडीशंस नहीं होंगी तो मीथेन भी क्या है कि एमिशन जो मीथेन है वो रिड्यूस हो जाएगा। और जब हम फ्लडिंग कंडीशन डेवलप नहीं करेंगे तो जो इरिगेशन की जो रिक्वायरमेंट है वो रिड्यूस हो जाएगी। मतलब क्या है कि इलेक्ट्रिसिटी को हम सेव कर सकते हैं सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन से। तो देखो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस जो भी नहीं होती है दैट इज़ गुड ओनली, तो पॉजिटिव साइड्स को लेके चलना है आपको, except the concept of the cost, cost थोड़ी बढ़ जाती है इसके अंदर। तो जो राइस कल्टीवेशन है उसके साथ प्रॉब्लम्स क्या क्या है कि एक तो वाटर कंजम्पशन काफ़ी ज़्यादा होता है वाटर लॉट कंडीशन की वजह से, और ग्रीन हाउस गैसेज जैसे कि नाइट्रस ऑक्साइड और मीथेन वगैरह का एमिशन होता है। इसके अलावा क्या है कि जो हमारी ग्राउंड वाटर टेबल्स हैं वो रिड्यूस हो रही हैं क्योंकि इरीगेशन हम लोग क्या है कि फ्रॉम द ग्राउंड वाटर करते हैं। नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है वो ये है कि स्टेट्स के अंदर क्या है कि मोनोकल्चर को प्रैक्टिस किया जाता है, जिसके अंदर क्या है कि तीनों के तीनों सीजन क्या है कि एक ही क्रॉप ग्रो की जा रही है। <clears throat> तो उसकी वजह से क्या होता है, मोनोक्रॉपिंग की वजह से जो न्यूट्रिएंट्स हैं सॉइल के अंदर वो डिप्लीट हो जाते हैं और सॉइल इरोजन होना शुरू हो जाती है, और जो पेस्टिसाइड्स और जो वीडीसाइड्स हैं ना वो रेजिस्टेंस बनाना शुरू कर देते हैं। ओके, अगर इसके सॉल्यूशंस की बात की जाए तो हम किस तरीके से क्या है कि सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर सकते हैं फॉर द राइस कल्टीवेशन। तो देखो क्रॉप रोटेशन को यूज किया जाए कि इस बार ये क्रॉप ग्रो की गई है इस सीजन के अंदर, नेक्स्ट टाइम दूसरी क्रॉप ग्रो की जाए। इसके अलावा क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन का यूज कर सकते हैं कि <clears throat> जिसके अंदर क्या है कि एक से ज़्यादा क्रॉप हम ग्रो कर सकते हैं, that is the crop diversification. Micro irrigation का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मैकेनाइजेशन है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। देखो इंडिया के अंदर मैकेनाइजेशन की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, एक्सेप्ट वीट और राइस को छोड़ के ना जो बाकी के जो क्रॉप्स है ना उनके अंदर मैकेनाइजेशन लेस देन टेन परसेंट है। ओके, और जो वीट और राइस है उनके अंदर जो मैकेनाइजेशन है वो करीब फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट है सिर्फ। मतलब पचास परसेंट से ज़्यादा काम आज भी मैनुअली किया जाता है, हाथ से ही किया जाता है। ओके, तो ये राइस के बारे में हुआ। इसके अलावा जो न्यूज़ में है वो <clears throat> due to Telangana issue parboiled rice news के अंदर है। तो इसको समझने के लिए सिंपल सा कंसेप्ट है। पर बॉइल्ड मतलब क्या है कि जो बॉयल किया गया राइस हस्क है, दैट्स इट। ओके, इसको सेला राइस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? सेला राइस। ओके, लेकिन ये जो परबॉइल्ड राइस होता है इसके अंदर जो थाइमीन होता है ना, थाइमीन, उसकी जो परसेंटेज होती है वो रिड्यूस हो जाती है। थाइमीन की जो परसेंटेज है वो रिड्यूस हो जाती है। देखो थाइमीन जो होती है वो एक तरीके का केराटिन यूज प्रोड्यूस करता है, जो कि क्या है कि अगेंस्ट दी वॉर्म्स काम करता है, एज ए डिफेंस मैकेनिज्म काम करता है, और उसका जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ है ना वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो थाइमीन डिक्रीज़ हो जाता है in terms of the parboiled rice. इसके अलावा आपने आजकल देखा ही होगा कि भारत राइस के जो वैन्स हैं, वो गवर्नमेंट की जो वैन्स हैं वो इधर उधर आसपास के एरियाज़ में क्या है कि राइस वगैरह को ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पर किलोग्राम के हिसाब से बेच रहे हैं। तो देखो उसका रीज़न ये है क्योंकि जो राइस है उसके जो प्राइसेस वगैरह है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए हैं, तो गवर्नमेंट क्या है कि सब्सिडाइज प्राइस पे क्या है कि राइस को बेच रही है। Okay, from the F C I godowns. ये देखिए आप, this comes after its request to rice millers to bring down the price failed to yield the desired result. It has imposed the Essential Commodity Act to make it mandatory for traders to declare the rice paddy stock every Friday in designated portal. देखो जो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है उसके तहत गवर्नमेंट ने क्या है कि ये बोला गया है ट्रेडर्स को कि हर फ्राइडे को क्या है कि आपके पास जितना भी स्टॉक है राइस का उसको बताइए हमको। अब यहाँ पे एक जो कैच है ना वो आपको ध्यान रखना है। देखो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंदर क्या है ना कि प्राइसेस या फिर होर्डिंग या फिर स्टो, स्टोरेज वगैरह को क्या है कि चेक करने के लिए बनाया गया है, प्राइस वगैरह कंट्रोल में रहे इस इसके लिए। तो इसके अंदर क्या है कि किसी भी चीज़ को डाला जा सकता है, ऐसा नहीं है कि एक दो पर्टिकुलर चीज़ों को ही डाला जा सकता है या खाने पीने की चीज़ों को ही डाल सकता डाला जा सकता है, कोई भी आइटम डाला सक डाल, डाला जा सकता है, चाहे वो मेडिकल इक्विपमेंट हो, चाहे वो इंजीनियरिंग इक्विपमेंट हो, ओके, किसी भी टाइप की जो इक्विपमेंट है जिसके प्राइसेस क्या है कि सडनली इंक्रीज़ हो गए हैं और होर्डिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा होने लग गई है उसके अंदर, उसको क्या है कि एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के अंदर डाला जा सकता है गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट है वीट। तो वीट आप जानते ही हैं कि वो राबी क्रॉप है और एमएसपी के अंदर ऑलरेडी कवर अप है और ये टेम्परेट क्रॉप होती है। जनरली क्या है कि ये जो टेम्परेट एनवायरनमेंट होता है 23.5 डिग्री लैटिट्यूड से बियॉन्ड, ओके, उसके अंदर इसको ग्रो किया जाता है और जो टेम्परेचर रिक्वायरमेंट है वो 18 टू 20 डिग्री सेल्सियस है, क्योंकि इसको विंटर के टाइम में ग्रो किया जाता है। जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज आते हैं विंटर के टाइम में फ्रॉम दी मेडिटेरियन सी और जो रेड सी है उनसे जो मॉइस्चर है उसको क्लाउड क्या है कि ले लेते हैं और फिर क्या है कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज क्रिएट होते हैं राजस्थान वाले एरिया के अंदर और वेस्टर्न यूपी वाले एरिया के अंदर। तो they are good for the wheat. Wheat cultivation के लिए क्या है, गुड है वो। जो वीट है वो वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, इसके अंदर मतलब क्या है पानी का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, काफ़ी ज़्यादा ही यूज़ किया जाता है वीट के अंदर। अगर हम वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स की बात करें तो जो नंबर वन जो सबसे ज़्यादा पानी जिसके अंदर यूज़ किया जाता है वो होता है sugar cane. Sugar cane one year की क्रॉप होती है। इसके बाद क्या है राइस के अंदर पानी यूज़ किया जाता है, फिर मेज़ के अंदर, फिर वीट के अंदर। तो इस तरीके से थोड़ा याद रखना आपको। हमारी कंट्री के अंदर क्या है कि जो वीट है, वीट की जो प्रोडक्टिविटी है वो हाई है, क्योंकि हमारे यहाँ पे हाई यील्ड वैरायटी के सीड्स वगैरह अवेलेबल है और फर्टिलाइज़र और इरिगेशन सिस्टम काफ़ी अच्छा है after the green revolution, green revolution के बाद। तो वीट के बारे में ये ध्यान रखना है आपको। तो वैसे अगर देखा जाए तो वीट के अंदर क्या कोई नई टेक्निक है, तो देखो आंसर है क्लियर कट नो। लेकिन कुछ एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हैं जो की जाती हैं जिससे क्या है कि वीट की जो प्रोडक्शन है उसको सस्टेनेबल बनाया जा सके, जैसे कि zero tillage, precision agriculture, crop rotation, cover crop, water conservation की और टेक्निक्स हो गई जैसे कि प्रिसीजन एग्रीकल्चर्स वगैरह, ये सब चीज़ें की जाती है, माइक्रो इरीगेशन वगैरह। नेक्स्ट जो क्रॉप है वो मेज़ है। देखो वीट से रिलेटेड जो करंट अफेयर था ना वो रिगार्डिंग यूक्रेन है और वो कोई इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है नहीं, क्योंकि ऐसे टाइप का क्वेश्चन नहीं पूछेगा यूपीएससी कि wheat basket of the world क्या है, यूक्रेन रशिया, ये ऐसे टाइप का क्वेश्चन नहीं पूछता है। हाँ, अगर इस टाइप का वो क्वेश्चन पूछेगा तो वो ये पूछ सकता है कि why they are called as a, why there is so much of the wheat grown in in that Black Sea region. तो उसका रीजन है वहाँ की सॉइल। <clears throat> जो सॉइल है वहाँ की वो चर्नोजम सॉइल है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Chernozem soil that is a type of the black soil ही होती है, ब्लैक सॉइल होती है जो कि ऑर्गेनिक मैटर इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, high organic matter, high organic matter. जबकि इंडिया की जो सॉइल है ना ब्लैक सॉइल, उसके अंदर हाई ऑर्गेनिक मैटर नहीं होता क्योंकि वो फिशर बाई वोल्केनो से बनी हुई है, बसाल्टिक मैग्मा से बनी हुई है वो। तो ये दो, ये पॉइंट ऑफ डिफरेंस होता है between the Indian black soil and the rest of the world. Next जो इम्पोर्टेंट क्रॉप है वो है मेज़। तो मेज़ देखो खरीफ क्रॉप है, ओके, और ये एमएसपी के अंडर कवर अप है और इसकी काफ़ी ज़्यादा वाइडर क्लाइमेटिक रेंज है। कभी भी मतलब क्या है कि काफ़ी सारी जो टेम्परेचर कंडीशंस हो गई, सॉइल कंडीशंस हो गई, उनके अंदर ग्रो किया जा सकता है। देखो तुमको ये सब चीज़ें याद नहीं रखनी है कि <clears throat> आ, कितना टेम्परेचर चाहिए होता है, कौन सी सॉइल चाहिए होती है, it's not it's not required at all. आपको एक मैं मैप दे दूंगा एंड में आके ना, आपको समझ आ जाएगा कि यहाँ यहाँ ये चीज़ें हो सकती हैं, उसी से आपको लिंक करके चलना है, अदरवाइज़ याद नहीं रहेगा आपको ये सब। मेज़ के मामले में देखो इंडिया में नेट इम्पोर्टर है, यूएसए के अंदर काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में होती है मेज़, और इसको एज ए एनिमल फॉडर की यूज किया जाता है और इथेनॉल के प्रोडक्शन के अंदर यूज किया जाता है for the alcohol and diesel biodiesel production also. Ethanol production, alcohol production as well as the biodiesel production के लिए क्या है कि हम मेज़ का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो क्या है कि जो ये ग्रो होती है कुछ ऐसी सॉइल्स के अंदर होती है जहाँ पे ऑर्गेनिक कंटेंट होता है और वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होगी। ये कॉमन जेनरिक स्टेटमेंट मैंने डाला हुआ है जिससे क्या है कि आप ना क्वेश्चंस के अंदर कंफ्यूज नहीं हो कि इस टाइप का कोई स्टेटमेंट डाल दिया जाए। These are the general conditions, तो मार्क सही करके आना है इस, ऐसे टाइप के स्टेटमेंट्स को। नेक्स्ट अगर हम ये एस्टीमेट देखते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये एस्टीमेट है director of economic and statistics का। तो देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें रीड करनी बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए प्रीलिम के पर्सपेक्टिव से। तो देखो <clears throat> पहले हम बात करते हैं फूड ग्रेन्स की। तो फूड ग्रेन्स में आता है राइस, वीट, ज्वार, बाजरा, मेज़, ओके, तूर, ग्राम। मतलब क्या आ गया कि कुछ न्यूट्री सीरियल्स होती हैं, कुछ न्यूट्री सीरियल्स हैं इसके अंदर, और इसके अलावा क्या है कि न्यूट्री सीरियल्स के अलावा क्या है <clears throat> ये बाजरा, maize, sorry rice and wheat, okay, rice and wheat, one second, okay. अच्छा, अब दूसरी चीज़ यहाँ से आप ऑब्जर्व करिए, ये तो हो गए हमारे food grains, main food grains. दूसरा हो गया ऑयल सीड। ऑयल सीड जैसे कि groundnut, rape seed, mustard mustard and rape seed and sunflower, safflower वगैरह, नीम ऑयल वगैरह, ये सब चीज़ें हो गई। शुगर केन वगैरह क्या होती हैं, ये कैश क्रॉप होती हैं। <clears throat> तो देखो इनका सबका रबी और खरीफ दे रखा है। ओके, यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो राइस है वो खरीफ के सीज़न में भी ग्रो की जाती है, रबी रबी के सीज़न में भी ग्रो की जाती है यहाँ पे। उसी तरीके से जो वीट है वो रबी में ही ग्रो किया जाता है। <clears throat> ज्वार जो है वो रबी और खरीफ दोनों में ग्रो किया जाता है। और ये आपकी जो पल्सेज हो गई, कुछ पल्सेज खरीफ में ग्रो की जाती हैं, कुछ पल्सेज रबी सीजन के अंदर ग्रो की जाती हैं, ये सब देख सकते हो आप। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, अगर हम एरिया वाइज बात करते हैं ना, तो एरिया वाइज सबसे ज़्यादा जो एरिया है ना वो किसका है, राइस का है। उसके बाद जो एरिया है वो है आपका किसका है, उसके बाद एरिया, उसके बाद है वीट का एरिया थर्टी के अराउंड। देन उसके बाद जो एरिया है वो मेज़ का है, और ये जो ज्वार हो गई उसका है। ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको, ये टेबल देखते रहना प्रीलिम से पहले, इंपॉर्टेंट टेबल है, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाता है। ओके, अगर हम प्रोडक्शन वाइज बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट प्रोड्यूस होता है हमारे फूड ग्रेन्स में राइस। ओके, राइस, फिर उसके बाद वीट है। ओके, वीट के बाद जो है वो है आपकी <clears throat> न्यूट्री सीरियल्स, और फिर है पल्सेस। ओके, नेक्स्ट जो कंपैरिजन करने वाली जो चीज़ है इसके अंदर वो आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे आपके कोर्स सीरियल्स हो गए, कोर्स सीरियल्स जैसे कि ये राइस, वीट, ज्वार, बाजरा, मेज़, इसको बोलते हैं कोर्स सीरियल्स। ओके, तो ये करीब करीब कितना है <clears throat> इनका जो प्रोडक्शन है वो है करीब आपका काफ़ी ज़्यादा है देन कंपैरिजन टू ये सब पल्सेस वगैरह को मिला मिलू के, न्यूट्री सीरियल्स को मिला मिलू के और ऑयल सीड को मिला मिलू के। बस ये थोड़ा जनरल आइडिया होना चाहिए आपको। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि शुगर केन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वन ईयर की क्रॉप होती है। इसके अलावा कैश क्रॉप कौन सी होती है, कॉटन होती है, जूट होती है और मेस्टा होती है। कौन कौन सी होती है, शुगर, कॉटन, जूट और मेस्टा, ये आपकी <clears throat> कैश क्रॉप होती हैं, जो भी हम देखेंगे थोड़ी देर में। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है वो ये ध्यान रखनी है, इसके अंदर जो ऑयल सीड्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो एरिया कवरेज है वो सोयाबीन का है, और सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी किसका है, सोयाबीन का है। ये ध्यान रखना है आपको। थोड़ा ये अनकन्वेंशनल सा पॉइंट लगेगा लेकिन ऐसा है। आगे बढ़ते हैं। देखो खरीफ की कुछ क्रॉप के नाम है आपको दे रखे हैं यहाँ पे, और रबी की कुछ क्रॉप के नाम दे रखे हैं, याद कर लीजिएगा, कोई सॉल्यूशन है नहीं इसका।
नेक्स्ट हम कैश क्रॉप की बात करते हैं। देखो कैश क्रॉप में क्या क्या आता है, ऑयल सीड आते हैं, ऑयल सीड आता है, शुगर केन आता है, कॉटन आता है, जूट आता है, स्पाइसेस आते हैं, टोबैको आता है, हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स आती हैं like the fruits and vegetation vegetation vegetables. Plantation crops होती हैं वो भी कैश क्रॉप ही होती हैं। कैश क्रॉप मतलब क्या है कि जो बेचने के पर्पज़ से ग्रो की जा रही है, अपने खुद के कंजम्पशन के लिए यूज नहीं की जा रही है। तो प्लांटेशन क्रॉप्स जैसे कि tea, rubber, coffee, oil palm, cocoa, ये क्या होती है आपकी प्लांटेशन क्रॉप्स होती हैं। तो प्लांटेशन क्रॉप्स ही क्रॉप्स ही क्या है, ये सब पार्ट है किसका, कैश क्रॉप का। ओके, तो पहले बात करते हैं हम ऑयल सीड्स के बारे में। <clears throat> देखो ऑयल सीड्स में क्या है कि एमपी हमारा नंबर वन है। ऑयल पाम से कंफ्यूज नहीं होना है आपको, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। ऑयल सीड अलग हो, ऑयल सीड <clears throat> काफ़ी सारे होते हैं। इवन जो आपका ऑयल पाम है वो एक ऑयल सीड है, पाम ऑयल जो है, ओके, वो एक ऑयल सीड ऑयल सीड होता है। तो ऑयल सीड जैसे कि मस्टर्ड हो गया, रेप सीड हो गया, सोयाबीन हो गया, ग्राउंडनट हो गया, सनफ्लावर हो गया, ये आपके क्या होते हैं, ये ऑयल सीड्स होते हैं। तो एमपी क्या है, नंबर वन है in terms of the oil seed production. और ऑयल सीड ही क्या है, नंबर वन कैश क्रॉप है इंडिया की। इंडिया की नंबर वन कैश क्रॉप कौन सी है, वो है ऑयल सीड्स। तो देखो मस्टर्ड यानी कि सरसों, तो मस्टर्ड क्या है, एक तो राबी क्रॉप है, रेनफेड कंडीशंस के अंदर ग्रो की जाती है और <clears throat> इरिगेशन रिक्वायर्ड नहीं होता इसके लिए। राजस्थान में काफ़ी ज़्यादा ग्रो की जाती है। और मस्टर्ड क्या है, ये लेगुमिनस नहीं होती है। मस्टर्ड को क्या है, एमएसपी के अंडर कवर अप किया गया है। नेक्स्ट है रेपसीड। रेपसीड क्या है कि आपकी राबी क्रॉप ही होती है, राबी क्रॉप ही होती है और ये एमएसपी के अंदर कवर अप है। इंडिया नंबर वन है रेपसीड के मामले में। रेनफेड कंडीशंस के अंदर ग्रो किया जाता है इसको भी। ओके, मस्टर्ड और रेपसीड ऑलमोस्ट सिमिलर चीज़ें हैं, बस क्या है कि थोड़ा सा वेरिएशन है उनके उनकी जो जेनेटिक्स वगैरह है उसके अंदर। सोयाबीन क्या है कि ये सोयाबीन लार्जेस्ट ऑयल सीड है इंडिया के अंदर। और अगर स्टेटमेंट इस तरीके से दे दिया जाता है आपको कि mustard and rape seed constitute highest amount of the oil seed, then it is correct statement. Otherwise soybean क्या है, नंबर वन क्या है आपका ऑयल सीड है इंडिया के अंदर। ओके, तो जो सोयाबीन है, बीन जिसके पीछे बीन आ गया, सिंपल सी कहानी है, वो क्या हो गया आपका लेग्यूम हो गया। सोयाबीन खरीफ होता है, खरीफ की क्रॉप है और ये एमएसपी के अंदर कवरअप है। नेक्स्ट जो ऑयल सीड है वो है आपका ग्राउंड नट। ग्राउंड नट खरीफ होता है, लेग्यूम होता है। पी नट, ग्राउंड नट मतलब पी नट, ओके, जिसके अंदर पी आ जाता है वो लेग्यूम होता है।
खरीफ है, लेग्यूम है, एमएसपी के अंदर कवरअप है। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है सनफ्लावर। सनफ्लावर जो है वो राबी क्रॉप है और ये एमएसपी के अंडर कवरअप है। यूक्रेन नंबर वन प्रोड्यूसर है इसका, इंडिया के अंदर कर्नाटका के अंदर होती है। और ये जो सनफ्लावर होता है उसकी एक खासियत होती है कि जब ये जब तक मैच्योर नहीं होता है तब तक क्या है कि ये अपने सन को ट्रैक करता रहता है, उसकी तरफ ही क्या है उसका फेस रहता है। ऐसा इसलिए करता है क्योंकि वो रिप्रोडक्शन कर सके और जो पॉलिनेटर्स हैं उनको अट्रैक्ट कर सके और जो ईस्ट वेस्ट इम्बैलेंस होता है ना इसके पेड़ के अंदर उसको मेंटेन किया जा सके पौधे के अंदर। जो मैच्योर सनफ्लावर होता है वो सन को ट्रैक नहीं करता है। <clears throat> जो सनफ्लावर है वो नॉर्थ अमेरिका का नेटिव है और इसकी इरिगेशन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ये रेनफेड क्रॉपिंग होती है इसके अंदर। जो नेक्स्ट होता है ऑयल सीड वो है सैफफ्लावर, ये राबी है और एमएसपी के अंदर कवरअप है। Niger seed next oil seed है जो कि मेनली खरीफ है लेकिन राबी की तरह ऑल्सो ग्रो किया जाता है। देखो ये सात ऑयल सीड्स हैं, कौन कौन से हैं? Mustard, rape seed, soybean, groundnut, sunflower, safflower, niger seed, ये एमएसपी के अंदर कवर अप है। इसके अलावा दो और ऑयल सीड होते हैं जैसे कि कैस्टर एंड लिनसीड, ये एमएसपी के अंदर नहीं है। जो ये सात थे वो एडिबल ऑयल थे, एडिबल ऑयल बनाया जा सकता है इनसे, और जो बाकी के दो हैं कैस्टर और लिनसीड, इनसे क्या है कि ये एडिबल ऑयल नहीं बनाया जा सकता है, ये नॉन एडिबल इन नेचर होती है। तो ये थोड़ी ध्यान रखनी है आपको बातें। Castor both rabi and kharif, और जो आपका लिनसीड है, लिनसीड आपकी राबी क्रॉप है, लिनसीड क्या है आपकी राबी क्रॉप है। ये हो गए ऑयल सीड। अगर हम कैश क्रॉप पे आते हैं जैसे कि शुगर केन हो गया, तो देखो शुगर केन क्या है, एक तो ट्रॉपिकल क्रॉप है, शुगर केन क्या है ट्रॉपिकल क्रॉप है और हाईली वाटर इंटेंसिव है, काफ़ी ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है इसके अंदर, पानी की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। एल्यूवियम और ब्लैक सॉइल के अंदर इसको ग्रो किया जाता है। देखो अभी रिसेंटली क्या हो रहा है कि जैसे ये अपना महाराष्ट्र वाला रीजन है ना, वहाँ पे एक तो पानी की रिक्वायरमेंट, पानी है ही नहीं अवेलेबल, तो <clears throat> ये लोग क्या है कि जो ग्राउंड वाटर है ना उसको यूज करके क्या है शुगर केन की खेती कर रहे हैं, तो वहाँ काफ़ी ज़्यादा वाटर क्राइसिस वगैरह डेवलप हो जाएंगे आने वाले टाइम में। तो ये वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, एलुवियम और ब्लैक सॉइल के अंदर इसको ग्रो किया जाता है। वन ईयर की ये क्रॉप होती है, इरिगेशन इसके लिए मस्ट है, अगर इरिगेशन नहीं किया जाएगा शुगर केन के अंदर तो शुगर केन नहीं जिएगा।
और वाटर इंटेंसिव तो है ही है। Weight wise number one crop है। अगर हमारा मतलब पूरा वेट देखा जाए तो वेट वाइज नंबर वन क्रॉप है ये। ओके, वैल्यू वाइज अलग होता है, वॉल्यूम वाइज अलग होता है। तो जो फ-, इसके लिए क्या है कि एमएसपी नहीं होता है, इसके लिए होता है फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस, जो कि कैबिनेट कमेटी और इकोनॉमिक अफेयर वो डिसाइड करती है। तो जो एफआरपी है हमारी कंट्री के अंदर वो more than the international price है। ओके, यहाँ पे आप देखिए ये है स्टेट एडवाइस प्राइस, जो स्टेट गवर्नमेंट्स क्या है कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या है एफआरपी डिक्लेयर किया शुगर केन के लिए, अब स्टेट गवर्नमेंट क्या है कि कुछ बोनस दे देती है एफआरपी के ऊपर। तो इसलिए क्या है कि जो स्टेट एडवाइस प्राइस है ना वो मोर देन होता है एफआरपी के, और एफआरपी किससे ग्रेटर है देन दी इंटरनेशनल प्राइस। और यही इश्यू है जिसकी वजह से क्या है कि इंडिया को डब्ल्यूटीओ के अंदर ले जाया गया रिसेंटली। तो अभी करंट अफेयर देखेंगे, ये जो एफआरपी होता है, FRP that is equal to A two, A two एक कॉस्ट होती है plus family labour, A two plus family. तो देखो ए टू में क्या क्या आता है मैं यहाँ लिख देता हूँ आपको, थोड़ा इम्पोर्टेंट है ए टू। ए टू में आता है आपका एक तो आपका जो कॉस्ट इनकर्ड की जाती है ना फार्मर की इनपुट्स पे, ऑन इनपुट्स, जैसे कि फर्टिलाइज़र हो गया, फर्टिलाइज़र हो गया, पेस्टिसाइड हो गया, पेस्टिसाइड हो गया, और, और जो सीड्स वगैरह हो गए, ये, ये जो कॉस्ट इनकर होती है उसको ए टू बोलते हैं। एफ एल मतलब family labour, okay, F L मतलब फैमिली लेबर। तो इन दोनों को कंसिडरेशन करके आपके एफ आर पी डिक्लेयर किया जाता है। और भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। हम एम एस पी में जो डिक्लेयर किया जाता है ना एफ आर पी और एम एस पी, उसके अंदर कम से कम बीस फैक्टर को कंसिडरेशन में लिया जाता है। और यूपीएससी ने अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा इस पर, तो आने वाले टाइम में वो एक पोटेंशियल एरिया है क्वेश्चन पूछने के लिए एमएसपी से। वो देखेंगे हम लोग जब हम एग्रीकल्चर मार्केटिंग वगैरह पढ़ेंगे। तो एमएसपी क्या होता है? एमएसपी होता है that is sixty five percent of the A two plus F L. जो शुगर केन होता है उसके लिए जो कोल्ड विंटर होती है वो अच्छी नहीं होती है, क्योंकि उससे क्या है कि सुक्रोज कंटेंट क्या हो जाता है वो रिड्यूस हो जाता है। ब्राज़ील नंबर वन है और इथेनॉल इकोनॉमी के लिए ब्राज़ील को वैसे भी जाना जाता है, इसी ने इन्वेंशन किया था ब्राज़ील ने। ओके, डब्ल्यूटीओ में क्या इशू चल रहा है, जो ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, ग्वाटेमाला वाले जो, जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने इंडिया को क्या है डब्ल्यूटीओ के अंदर बोला गया कि आप जो M S F R P दे रहे हो ना उसके ऊपर, अपने शुगर केन के ऊपर, और जो बाकी के जो डोमेस्टिक सपोर्ट्स प्रोवाइड कर रहे हो, they are violative of the agree agreement on the agriculture. Okay, तो खैर इंडिया इस केस को हार चुका है। तो देखो इस पूरे इश्यू से ना एक टर्म निकल के आती है जिसका नाम है मिल स्पेसिफिक, यहाँ पे देखिए आप, mill specific minimum indicative export quota. UPSC highly unlikely है क्वेश्चन पूछेगा इसके ऊपर, लेकिन अगर पूछता है तो it is related with the sugar export. Simple हुआ ये क्यों दी जाती है, जिससे क्या है कि जैसे क्या है कि शुगर केन का बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो गया, अब डोमेस्टिक डिमांड तो है नहीं हमारी इतनी, तो हमको क्या है एक्सपोर्ट करना है। लेकिन एग्रीमेंट ऑन एग्रीकल्चर क्या है कि पीस क्लॉज के तहत कुछ लिमिट लगा देता है <clears throat> कि आप क्या है कि इससे ज़्यादा अपनी फार्मर्स को सब्सिडीज़ प्रोवाइड नहीं कर सकते हो। तो क्या है कि गवर्नमेंट ने क्या किया कि अब जैसे फार्मर को तो दे ही दिया सब्सिडी, लेकिन मिल को भी तो दे सकते हैं ना, तो it is like indirect way, बाकी आप समझते हैं। तो इससे निकल के यही चीज़ आती है बस। तो ये <clears throat> न्यूज़ में था बस, और कुछ नहीं है। इसके अलावा जो शुगर केन होता है उसका use for the biofuel purposes के लिए यूज होता है, ओके। और बायोफ्यूल बनाने के लिए ना उन क्रॉप्स का यूज किया जाता है जो जिनके अंदर क्या है कि शुगर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, या फिर ऑयल होता है, या फिर स्टार्च होता है उनके अंदर। जैसे कि मेज़ हो गई, ट्रॉपिका हो गया, सॉरी तापियोका हो गया, और सोयाबीन हो गई, रेपसीड हो गया, कोकोनट हो गया, सनफ्लावर हो गया, और आपका शुगर केन हो गया। कोकोनट क्या है कि वो राबी क्रॉप है, कोकोनट क्या है, राबी क्रॉप है। नेक्स्ट क्या है, शुगर केन कोई लेगुमिनस प्लांट नहीं होता है किसी भी तरीके का, और शुगर केन का यूज हम कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। शुगर केन से क्या है कि मीथेन का एमिशन होता है। एक वैरायटी है जो कि आईसीआर ने डेवलप कर रखी है सी ओ टू थ्री एट, जिसको क्या है कि इंडियन फार्मर्स यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो सस्टेनेबल शुगर केन इनिशिएटिव है, ओके, वो हम लोग क्या एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में देखेंगे क्योंकि वो उससे रिलेटेड एरिया है। नेक्स्ट जो कॉटन है, कॉटन के बारे में जान लेते हैं। देखो कॉटन की जो खेती होती है वो करीब पाँच से छः महीने में होती है और ये ब्लैक सॉइल के अंदर ग्रो की जाती है। Okay, that is the best place to grow the cotton. और ये एमएसपी के अंदर कवर अप है और ये फाइबर क्रॉप होती है। महाराष्ट्र नंबर वन है और इंडिया नंबर वन है। और इंडिया क्या है कि जीएम कॉटन का यूज करता है, Bollgard one and Bollgard two. Okay, UPSC question पूछ चुका है, बॉलगार्ड वन एंड बॉलगार्ड टू क्या होते हैं? That these are the genetically modified varieties of the copper by the by which Bayer, Bayer एक कंपनी है जर्मनी की। बॉलगार्ड थ्री इंडिया में परमिटेड नहीं है क्योंकि वो क्या है कि हर्बिसाइड टॉलरेंट और है। ओके, तो इस वजह से उसको क्या है कि अलाउ नहीं किया गया बॉलगार्ड थ्री को। इसके अलावा जो ब्लैक सॉइल होती है उसके अंदर कॉटन को ग्रो किया जाता है और कॉटन भी काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में पानी का यूज़ करती है। और अगर कॉटन की जो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है ना, अगर वो कम हो जाती है तो वो जो कॉटन है वो पीले कलर की होने शुरू हो जाती है, येलो कलर की होनी शुरू हो जाती है, तो उसका जो एक्सपोर्ट है वो रिड्यूस हो जाता है। तो डिग्री ऑफ रिफ्लेक्टेंस काफ़ी हद तक मैटर करती है कॉटन के अंदर।
और कॉटन का यूज कोई भी तरीके से कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन वगैरह में नहीं किया जाता, ये ध्यान रखना है आपको। ओके, <clears throat> नेक्स्ट जो है वो जूट है। जूट या फिर उसको क्या बोला जाता है, गोल्डन फाइबर बोला जाता है, जूट या फिर गोल्डन फाइबर। तो देखो जूट जो है ना, जैसे आप, आप जो ये गेहूँ वीट की जो बोरियाँ होती हैं ना, सैक्स, सैक्स S A C के, ओके, तो उनके अंदर क्या है कि इसका यूज किया जाता है। तो वो आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा परमिएबल होती हैं, वाटर रेजिस्टेंस हो सकता है उनके अंदर, वाटर एब्जॉर्ब कर लेती हैं वो। और जो जूट होता है वो क्या है, बायोडिग्रेडेबल होता ही है, सिंपल सी बात है। एमएसपी के अंदर कवर अप है ये, वेस्ट बंगाल नंबर वन है इसके अंदर और इंडिया वर्ल्ड में नंबर वन है। इसके लिए कोई वाटर लॉगिंग कंडीशन नहीं चाहिए, ये थोड़ा ध्यान रखना है जूट के रिगार्डिंग। और 250 सेंटीमीटर रेंज से लेके ह्यूमिड कंडीशन चाहिए जो वेस्ट बंगाल वाले रीजन के अंदर होती है। दैट्स इट। तो इतना ही मतलब आपको रिक्वायर्ड है जूट के रिगार्डिंग। नेक्स्ट देखो प्लांटेशन क्रॉप की बात करते हैं तो देखो कोई भी प्लांटेशन क्रॉप एमएसपी के अंदर नहीं है। कौन कौन सी होती हैं प्लांटेशन क्रॉप, जैसे कि ऑयल पाम हो गया, टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, रबर हो गया, कोकोआ हो गया, कोकोनट हो गया। ओके, ऑयल पाम के ऊपर यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुका है, पाम ऑयल भी बोलते हैं इसको। तो इस ये क्या है कि आपका जैसे इंडोनेशिया थाईलैंड वाला जो रीजन है वहाँ पे ग्रो किया जाता है मेनली, मेनली ऐसा नहीं है कि मतलब और कहीं नहीं ग्रो किया जाता। इसके लिए क्या है कि हाई रेनफॉल की रिक्वायरमेंट होती है और फॉरेस्टेड एरिया होना चाहिए ऑयल पाम की कल्टीवेशन के लिए, आसपास काफ़ी ज़्यादा फॉरेस्ट होने चाहिए। और मेन चीज़ क्या है कि एक अलायंस फॉर्म की गई है, palm oil alliance, Asian palm oil alliance, ये करंट अफेयर है जिसके अंदर पांच कंट्रीज़ हैं, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल। जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट की कंट्रीज़ हैं वो कंट्रीज़ है इसके अंदर। दैट्स इट. और ये क्या है कि नॉट फॉर प्रॉफिट बॉडी है, कोई मतलब इस तरीके से स्टेटमेंट आएगा कि it is an initiative of someone, तो ये गलत स्टेटमेंट होंगे। दैट्स इट. नेक्स्ट जो है ट्री की बात करते हैं, टी जो चाय होती है। <clears throat> तो देखो चाय न्यूज़ में थी उस टाइम, यूपीएससी ने पूछ लिया था question regarding its head office वगैरह, इस टाइप से क्वेश्चन। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब आप हर किसी हेडक्वार्टर को याद करने बैठ जाएं, that's not a right strategy. तो देखो टी जो है वो ट्रॉपिकल क्रॉप है, पहली बात तो टी क्या है, ट्रॉपिकल क्रॉप है और ये वाटर इंटेंसिव क्रॉप है। इसके लिए क्या है कि स्लोपी एरिया चाहिए होता है, स्लोपी एरिया चाहिए होता है और हाई रेनफॉल होनी चाहिए। लेबर लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है, काफ़ी अच्छा ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए टी को ग्रो करने के लिए। आसाम, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु ये इंडियन स्टेट्स हैं। आसाम नंबर वन है, इंडिया नंबर वन है in the production of the tea. देखो हम डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए ना लो ग्रेड की टी यूज करते हैं, जिसको बोलते हैं हम टी डस्ट, जो कि हमारे घरों में चाय की पत्ती यूज होती है ना काले कलर की, that is tea dust, lowest grade of the tea होती है वो। ओके, तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। उसको क्या है कि मॉइस्चर क्या काफ़ी सारे प्रोसेसेस से गुजार के उसको बनाया जाता है। ये जो आपकी होती है ना dust, tea dust. Next coffee के बारे में बात करते हैं। तो देखो कॉफ़ी के लिए ना सेम कंडीशन है बस, लेकिन शेड की रिक्वायरमेंट होती है, दैट्स इट। मतलब क्या है कि थोड़ी धूप कम आनी चाहिए कॉफ़ी के ग्रोथ के लिए। कर्नाटका में जो चिकमंगलूर जगह है जहाँ पे बाबा बुदानगिरी जो हिल्स है वहाँ पे क्या है इसको ग्रो किया जाता है। और जो हमारी कॉफ़ी है two third of the coffee जो हमारे यहाँ प्रोड्यूस होती है वो एक्सपोर्ट की जाती है। नेक्स्ट रबर की बात करते हैं तो देखो रबर <clears throat> हमारे यहाँ पे जो ग्रो की जाती है वो नेचुरल रबर होती है और नेचुरल रबर ही ग्रो होती है। सिंथेटिक रबर क्या है, एक पॉलीमर होता है जो कि बनाया जाता है केमिकल सिंथेसिस से, तो नेचुरल रबर ही नेचुरल रबर होती है। केरला नंबर वन है इसके अंदर और ये थाईलैंड के अंदर, थाईलैंड इसका नंबर वन प्रोड्यूसर है रबर के अंदर। नेक्स्ट कोकोआ है, तो कोकोआ क्या है कि एक एवरग्रीन ट्री है और इसके लिए शेड की रिक्वायरमेंट होती है। और कोकोआ क्या है कि अमेजन फॉरेस्ट्स का नेटिव है, साउथ इंडिया में इसको ग्रो किया जाता है, चॉकलेट वगैरह बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। Coconut evergreen and it is in the South India. अगर अब हम हॉर्टिकल्चर सेक्टर की बात करें तो 20% percent of on of a net sown area is in the horticulture sector और हमारी 30% जो जीडीपी है एग्रीकल्चर की उसका 30% पार्ट हॉर्टिकल्चर को जाता है। और ये second in the volume after the sugar cane. जो लार्जेस्ट वेजिटेबल प्रोड्यूसिंग कंट्री है वो चाइना है और लार्जेस्ट फ्रूट प्रोड्यूसिंग कंट्री वो इंडिया है। इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा जो फ्रूट होता है वो होता है बनाना। ओके, स्पाइसेस के बारे में बात करें क्योंकि स्पाइसेस न्यूज़ में थे <clears throat> तो एक बॉडी है वर्ल्ड स्पाइस ऑर्गेनाइजेशन। ये क्या है कि एक बॉडी है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कोची के अंडर है। कोच कोची जो केरला है वहाँ पे सिचुएटेड है। जो स्पाइस इंडस्ट्री है वो क्या है कि हमारा जो टोटल एक्सपोर्ट है ना उसमें एक्सपोर्टेड वैल्यू का सेवेंटी परसेंट सेवनटीन परसेंट क्या है कंट्रीब्यूट करता है। और यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर हमारा काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है। चिली जो है वो largest exported largest produce and exported spice है इंडिया का, करीब थर्टी थर्टी परसेंट के अराउंड जो स्पाइसेस हैं उसमें चिली होता है। Okay, that's spice industry. Regarding the allied sector, allied sector in the agriculture, तो देखो प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि स्कीम्स हम क्या है कि एक स्कीम्स की एक अलग वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी हम लोग करंट अफेयर देखेंगे जो चलेंगे इस एरिया से रिलेटेड। तो डेयरी सेक्टर के लिए देखो किस पीएम किसान संपदा योजना है, राष्ट्रीय गोकुल मिशन है और ऑपरेशन फ्लड या फिर वाइट वाइट रिवॉल्यूशन हुई थी।
फिशरी सेक्टर की बात कर लेते हैं तो फिशरी सेक्टर में क्या है कि जो वैल्यू है ना, वैल्यू यानी कि पैसा जो मिलता है ना अपने को, वो ज़्यादा मिलता है then comparison to rice export करके। देखो एक्वा फिश आंध्र प्रदेश में मिलती है, पॉन्ड एक्वा फिश आंध्र प्रदेश में प्रैक्टिस की जाती है, पॉन्ड फिश वेस्ट बंगाल में, मैराइन फिशेज गुजरात में मिल जाती हैं। इनलैंड फिशरी ज़्यादा है हमारी कंट्री में then comparison to marine fisheries. Then national fishery development board ये हैदराबाद के अंदर इस्टेब्लिश किया गया है और इस ये क्या है कि G I S G I S technology को यूज करके क्या है कि जो फ़िश की जो लोकेशंस है ना, फ़िश के जो एरियाज़ हैं उनको लोकेट करेगा। सोनार टेक्नोलॉजी वगैरह का यूज किया जाएगा, साउंड वेव्स वगैरह का। और जो किसान हैं, जो फिशरी के जो किसान हैं, उनको क्या है कि उनको लोन भी मिल सकता है under the Kisan credit card scheme. Same provisions है, कोई भी डिफरेंस प्रोविज़न नहीं है। इसके अलावा फिशरी सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट ने सागरमाला प्रोजेक्ट को बनाया गया, जिससे क्या है कि जो ट्रांसपोर्टेशन है वो ईजी हो सके। इंडिया की कुछ फिश फिश हैं जैसे कि रोहू और काटला, कैटफिश और जो मगूर है वो एग्जोटिक वैरायटी है, मतलब इन्वेसिव है। पीएम मत्स्य संपदा योजना ये फिशरी सेक्टर के लिए है, इनको हम डिस्कस करेंगे जब स्कीम्स करेंगे। अगर हम एनिमल हस्बेंड्री सेक्टर की बात करते हैं तो देखो पिंक रिवॉल्यूशन हुई थी एनिमल हस्बेंड्री मीट प्रोड्यूस करने के लिए, और हम जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं वो यूरोपियन यूनियन को करते हैं। बोवाइंस जैसे कि हमारे काओ, बफेलो वगैरह ये सब ज़्यादा हैं मीट के प्रोडक्शन के अंदर। यूपी नंबर वन है कैटल के अंदर, ये थोड़ा ध्यान रखना है। एपीकल्चर एपीकल्चर से रिलेटेड जो रिवॉल्यूशन है वो है आपकी sweet revolution, honey revolution, sweet revolution. और जो राउंड रिवॉल्यूशन है वो पोटैटो से रिलेटेड है। Rainbow revolution for the pulses and yellow revolution for the oil seeds. India की कुछ ब्रीड हैं जो कि बफेलो की कुछ ब्रीड्स हैं जैसे कि मुर्रा, सुरती, सरीवाल, गिर, थरपकर, बारगूर, निमारी, वेचूर, ये वेराइटीज़ हैं फिशेस की। अब करंट अफेयर देख लेते हैं हम लोग। तो देखो ये करंट अफेयर है जिसके अंदर जो मेन पॉइंट है वो ये निकल के आता है कि जो तुर है ना, तुर तुर क्या है वो हमारी एमएसपी के अंदर है, एमएसपी के अंदर है। लेकिन फार्मर्स क्या है कि they are free to sell anywhere, okay. E NAM portal से इसको क्या है कहीं पे भी कर सकते हैं वो सेल, ये ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो कोयर से रिलेटेड है। कोयर, देखो कोयर, ये जो कोयर है इसका मतलब क्या होता है कि जो रस्सियाँ होती है ना, रोप्स, जो कि क्या है कोकोनट से बनाई जाती हैं, rope of coconut, coconut husk से जो रोप बनाई जाती है ना, उनको बोला जाता है कोयर। कोकोनट के बारे में हम पढ़ चुके हैं, दैट्स इट। ये कोयर से आप कंफ्यूज नहीं हो, इसलिए आर्टिकल उठाया गया है। रिसेंटली क्या है कि जो पेप्सिको है, जो लेस बनाती है, आपके जो लेस के जो चिप्स आते हैं, वो क्या है कि एक special type of the potato use करते हैं। उस वैरायटी का नाम है F L two zero two seven. Okay, F L two zero two seven ये किसका है? पोटैटो वैरायटी है। बस ये ध्यान रखना है आपको। तो इसको क्या है कि इन्होंने पेटेंट करा लिया था पेप्सिको वालों ने, लेकिन जो दिल्ली हाई कोर्ट ने उसने क्या है कि बोल दिया है कि ये पेटेंट मान्य नहीं है। ओके, तो ये थोड़ा पॉइंट याद रखना है, क्योंकि जो <clears throat> अपना पेटेंट एक्ट है ना, it does not allow any living that is already naturally found in the nature, उसको पेटेंट नहीं कराया जा सकता है। Neither a plant nor its part can not be patented in India. तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। F L two zero two seven करके कुछ आता है क्वेश्चन, तो वो पोटैटो से रिलेटेड होगा, दैट्स इट। जो हाईलाइटेड लाइन्स है सिर्फ वही पढ़नी है जब आप रिवीजन करेंगे, पूरा आर्टिकल नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ये है कि वीट के ऊपर एक पेस्ट होता है जिसका नाम है येलो रस्ट पेस्ट। क्या नाम है इसका? Yellow rust pest, that is found in the wheat. Okay, इसको स्ट्रिप रस्ट भी बोला जाता है, स्ट्रिप रस्ट। तो ये जो आर्टिकल है इसमें कुछ पढ़ना नहीं है आपको, बस ये है कि गवर्नमेंट का थ्रस्ट है कैश्यू के ऊपर, काजू के ऊपर। तो देखो काजू क्या है कि ब्राज़ील का नेटिव है, दूसरी चीज़ ये एवरग्रीन है और ये राबी क्रॉप है। ये हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है और इसको ग्रो किया जाता है by means of the vegetative propagation. Vegetative propagation आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो हम लोग एनवायरनमेंट की जब सीरीज़ करेंगे तो उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है, ये जो आर्टिकल है वो बताता है कि जो इथेनॉल है उसका प्रोडक्शन कहाँ कहाँ से हो सकता है। तो देखो इथेनॉल का जो प्रोडक्शन है वो आपका ये यहाँ का किस किस से हो सकता है, जैसे कि सी हैवी मोलासिस हो गई, बी हैवी मोलासिस हो गई। देखो बी हैवी मोलासिस है ना, उससे क्या है कि रेक्टिफाइड स्पिरिट बनाई जाती है और एक्स्ट्रा नेचुरल अल्कोहल बनाई जाती है from the B heavy molasses. ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। बाकी इथेनॉल बनाना किससे बनाया जा सकता है? शुगर केन से, शुगर केन का जूस जो होता है शुगर सिरप से बनाया जा सकता है। और जो राइस है उससे भी <clears throat> क्या है कि हाँ, इथेनॉल बनाया जा सकता है। इसके अलावा जो डैमेज फूड ग्रेन्स हैं like the rice and maize, उससे क्या है बनाया जा सकता है। लेकिन करंटली इंडिया में क्या है कि जो सरप्लस राइस है ना उससे इथेनॉल बनाना परमिटेड नहीं है, लेकिन ब्रोकन राइस से क्या है अलाउड है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ये है कि बांग्लादेश ने क्या है कि बीटी कॉटन के ट्रायल कल्टीवेशन की परमिशन दे दी है। तो बस ये ध्यान रखना है आपको कि कोई कंट्री है बांग्लादेश, उस वहाँ पे क्या है बीटी कॉटन अलाउ कर दिया गया है। इसके अलावा जो बांग्लादेश है ना उसने पहले क्या किया था, उसने बीटी ब्रिंजल, थोड़ा नाम ध्यान रखना है आपको, बीटी ब्रिंजल, बीटी ब्रिंजल उसको भी अलाउ कर दिया था, बीटी ब्रिंजल को अलाउ कर दिया था खाने के लिए।
ये एडिबल क्रॉप है जिसको एडिबल क्रॉप्स इंडिया में बैंड है, जीएम, ओके। लेकिन बीटी ब्रिंजल को बांग्लादेश ने अलाउ किया था, ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। बीटी मतलब बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ओके, ये एक बैक्टीरिया होता है, सॉरी हाँ बैक्टीरिया होता है ये बीटी जो होता है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस। नेक्स्ट क्या है कि गवर्नमेंट ये ट्राई कर रही है कि जो <clears throat> जैसे आपके जो एम एस स्वामीनाथन है ना, उन्होंने बोला था कि जो बीटी कॉटन है ना वो क्या है कम्प्लीटली फेल है इंडिया के अंदर, उसने मतलब क्या है कि सही रिजल्ट दिए नहीं है इंडिया के अंदर। तो गवर्नमेंट क्या है नॉन जीएम कॉटन के ऊपर फोकस कर रही है अब। तो यहाँ पे ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट 98% ऑफ दी कॉटन जो ग्रो की जाती है ना इंडिया में वो अंडर बीटी कॉटन होती है। वो कौन सी होती है? बीटी कॉटन होती है। ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको, ऑलमोस्ट नाइन्टी, ऑलमोस्ट 98%, ये थोड़ा ध्यान रखना है आपको। देखो <clears throat> जो बीटी कॉटन है उसके ऊपर जो पेस्ट होते हैं ना वो कौन कौन से होते हैं? पिंक बॉलवर्म, वाइट बॉलवर्म अगर आता है तो वो किससे रिलेटेड है? वो बीटी कॉटन से रिलेटेड है। इनके बीटी और कॉटन क्या है कि इनके अगेंस्ट रेजिस्टेंट प्रोवाइड करती है, दैट्स इट। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल है वो ये है कि कोकोआ का जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ना वो कौन सा है? वो आइवरी कोस्ट है। बस ये ध्यान रखना है आपको। इंडिया इंपोर्ट करता है आइवरी कोस्ट से, कोस्ट से, दैट्स इट। आइवरी कोस्ट कहाँ की है? ये अफ्रीकन कंट्री है। नेक्स्ट नेचुरल रबर की एक ऑर्गेनाइजेशन है ए एन आर पी सी, ये इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1970 में इस्टेब्लिश की गई थी। ये क्या है कि जो rubber, natural rubber producing countries है ना, उन वो उनका ये इनिशिएटिव है। इसका फुल नाम है natural rubber producing countries, A N R P C. India इसका मेंबर है, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि इंडिया के अंदर नेचुरल रबर होती है ना, तो इंडिया इसका मेंबर है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ये है कि India tops the China in inland capture water fishery. Inland में टॉप किया है, ना कि ओवरऑल फिशरीज़ में टॉप किया है, ओके। और ना ही इंडिया लार्जेस्ट, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फिशेस का। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है? वो है आपका चाइना। चाइना, ये ध्यान रखना है आपको। जो वर्ल्ड फिशरी डे है वो कितने तारीख को मनाया जाता है मैं बता देता हूँ आपको। ये मनाया जाता है 21 नवंबर को, दैट्स इट, 21 नवंबर। एक दो याद रखनी चाहिए आपको बस। नेक्स्ट क्या है कि इंडिया ने एक्सपोर्ट थोड़ा वो कर दिया है to the of the pomegranate to the USA. तो पोमीग्रेनेट के बारे में बात याद रखनी है दो तीन बस। पोमीग्रेनेट जो होता है वो आपका एक तो <clears throat> डेसिडुअस ट्री है, और ये क्या है कि कमर्शियली, कमर्शियली इसकी जो कल्टीवेशन होती है वो ओनली इन महाराष्ट्र होती है, ओनली इन महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में होती है सिर्फ, ओके, कमर्शियली। बाकी छोटे छोटे छोटी जगह पे और ग्रो किया जाता है। इसके अलावा जो पोमीग्रेनेट है <clears throat> उसके बारे में ये चीज़ ध्यान रखनी है, ये राबी क्रॉप है। कौन सी क्रॉप है? ये राबी क्रॉप है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो ये बताता है कि सोयाबीन से भी क्या है आप इथेनॉल बना सकते हैं, दैट्स इट। सोयाबीन से भी क्या है इथेनॉल बना सकते हैं, कुछ नहीं पढ़ना इसके अंदर, दैट्स इट। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो क्या है, डायरेक्ट सीडलिंग से रिलेटेड है। इसके अंदर दो तीन बातें कही गई हैं। पहली बात तो ये है कि जैसे traditional method of the paddy cultivation होता है ना, उसके अंदर जो लेबर रिक्वायरमेंट होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, पच्चीस से तीस लेबर होती हैं एक एक काम को करने के लिए। तो इसमें क्या है सिर्फ दो बंदे ही काम कर देते हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि <clears throat> ये क्या है कि जैसे <clears throat> पैडी की कल्टीवेशन करनी है ना, तो आपको क्या है कि रेन का वेट करना पड़ता है, हल्की थोड़ी सी रेन का वेट करना होता है। लेकिन डायरेक्ट सीडलिंग मेथड में क्या है कि आपको रेन का वेट नहीं करना पड़ेगा। तीसरी चीज़ क्या है कि इसमें वाटर रिक्वायरमेंट लेस होती है देन दी ट्रेडिशनल सोइंग। लेकिन इस मेथड की एक प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, वो ये है <clears throat> कि ये वीड्स को कम्पीट करते हैं प्लांट इसके अंदर। पैडी जो है वो वीड के साथ कम्पीट करना शुरू कर देता है, मतलब वीड वीड रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाता है इस मेथड से, ओके। जब जबकि जो ट्रेडिशनल मेथड होता है उसके अंदर क्या है वाटर लॉगिंग कंडीशंस होती हैं, तो वीड को ग्रो करने के लिए टाइम ही नहीं, जगह ही नहीं मिलती है। लेकिन डायरेक्ट सीडलिंग में क्या है कि वीड ग्रो होने लगता है। That is the one disadvantage of the direct seedling method. तो सऊदी अरेबिया ने क्या है कि कुछ कंसाइनमेंट थे उनको लौटा दिया है इंडिया के। उनमें क्या है कि जो जो श्रम्प और लॉबस्टर थे जो कि सी फूड होते हैं, उनके अंदर एक वायरस पाया गया है जिसका नाम है white spot syndrome virus, white spot syndrome virus. अगर सी फूड इंडस्ट्री के बारे में बात करते हैं हम, तो सी फूड इंडस्ट्री में जो <clears throat> कौन कौन से सी फूड होते हैं, जैसे कि श्रम्प हो गया, लॉबस्टर हो गया, फिशेज हो गई, स्क्विड्स वगैरह हो गए, इनको सी फूड माना जाता है, और फिशेज वगैरह हो गई। इन सब में जो सबसे ज़्यादा जो सी फूड एक्सपोर्टेड आइटम है इंडिया की तरफ से वो फ्रोज़न श्रम्प है, फ्रोज़न श्रम्प है। और लार्जेस्ट जो एक्सपोर्टिंग मार्केट है इंडिया की वो है यूएसए। चाइना नंबर वन है in the food export and production of the sea food. तो इस लेक्चर में इतना ही। अगले लेक्चर में हम लोग क्या है agriculture practices and agriculture inputs की बात करेंगे। वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है और उसके जो current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे। आप तब तक क्या है कि इसको रिवाइज़ करिए। नेक्स्ट लेक्चर आपको एक दो दिन में मिल जाएगा। Thank you, thank you very much.